हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Target Teacher Job में। तो फ्रेंड्स, आज जो टॉपिक हम कवर करेंगे ये टॉपिक आपके चाहे BEd हो या MEd हो या फिर आपका CTET UP TET का एग्ज़ाम हो, ये हर एग्ज़ाम में आपका आता ही आता है। CTET के एग्ज़ाम में आपका एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से आता ही आता है। तो आज इस टॉपिक को हम कवर करेंगे। इसमें देखिए क्वेश्चन लॉन्ग में अगर पूछता है, आपके एकेडमिक में अगर पूछता है तो कैसे पूछता है। हार्ड यहाँ पे देखिए हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, इसके शैक्षिक उपयोग की विवेचना कीजिए। What do you understand by Howard Gardner's multiple intelligence theory, discuss its educational implication. तो यहाँ पर हम देखेंगे हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत। तो चलिए देखते हैं। बुद्धि के स्वरूप को जानने के लिए अनेक मनोवैज्ञानिकों ने अपने प्रयोगों तथा अनुसंधानों के आधार पर बुद्धि के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। थार्नडाइक ने तीन प्रकार की बुद्धि बताई, जबकि थर्स्टन ने सात तथा कैली ने बुद्धि के नौ कारकों का उल्लेख किया। तो यहाँ पर देखिए बुद्धि के बारे में जिस जिस मनोवैज्ञानिक ने कहा, जो भी कहा उसके बारे में डिटेल यहाँ पे थार्नडाइक ने तीन प्रकार की बुद्धि दी और थर्स्टन ने सात प्रकार और कैली ने बुद्धि के नौ कारकों का उल्लेख किया। तो इस तरह से, और प्रायः ये देखा भी गया कि दुर्घटनाग्रस्त होने पर मस्तिष्क के कुछ हिस्से काम करते रहते हैं जबकि कुछ हिस्से डैमेज हो जाते हैं, जो इस बात को इंगित करते हैं कि बुद्धि के कई भाग होते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये बहुत ही सटीक लाइन है कि आपने अक्सर देखा भी होगा कि जब किसी का बहुत भयानक एक्सीडेंट होता है तो सर में चोट लगने पे तो कुछ हिस्सा काम करता है, कुछ नहीं काम करता है। और इसके अतिरिक्त यह भी देखा जाता है कि अलग-अलग व्यक्तियों में अलग-अलग तरह की मानसिक क्षमताएं पाई जाती हैं। महान गणितज्ञ रामानुजन इस सिद्धांत के सटीक उदाहरण हैं। गणित में असाधारण यानी कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थे वो, योग्यता के धनी थे, लेकिन इंटर की परीक्षा में अन्य विषयों में अनुत्तीर्ण हो गए थे। बुद्धि के बहु पहलुओं का विस्तार से अध्ययन करने में हावर्ड गार्डनर ने सराहनीय कार्य किया। तो यहाँ पर देखिए बुद्धि के बारे में जब बात हुई तो आपने रामानुजन जो कि गणितज्ञ थे उनके बारे में सुना होगा, जो अपने इंटरमीडिएट के एग्जाम में मैथ में तो उन्होंने पूरे में पूरा स्कोर किया, बाकी सब्जेक्ट में वो फेल हो गए थे। तो यहाँ कहीं ना कहीं उनकी जो मैथमेटिकल बुद्धि थी वो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थी, इसलिए वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नंबर एक तरह से बहुत पूरे में पूरा नंबर ला रहे थे। अब हम देखेंगे यहाँ पे बुद्धि के बहु पहलुओं के विस्तार से अध्ययन करने में हावर्ड गार्डनर ने सराहनीय कार्य किए। न्यूरो मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में किए गए अनुसंधानों के आधार पर यहाँ पर देखेंगे उन्नीस सौ तिरासी में उन्होंने एक नए बहुबुद्धि सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उन्होंने अपनी पुस्तक frames of mind the theory of multiple intelligence, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए फ्रेम्स ऑफ माइंड, यहाँ पे लिखा frames of mind the theory of multiple intelligence में सात प्रकार की बुद्धि का उल्लेख किया। तो ये आप पहले ध्यान रखिए कि इसमें क्वेश्चन कई तरह से बनेंगे कि सबसे पहले जो हावर्ड गार्डनर थे उन्होंने कितनी प्रकार की बुद्धि बताई, फिर उसके बाद उन्होंने कितनी प्रकार की बताई। चूँकि उन्होंने तीन बार ये शोध किए और तीनों बार उनकी जो बुद्धि के प्रकार थे वो बढ़ते चले गए। और ये पहला शोध जो उनका था वो कब था, ये भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे 1983 ये इनकी पुस्तक के बारे में है सन। और उनके अनुसार बुद्धि के सातों कारकों का पूर्णतः अनुवांशिक नहीं होते, बल्कि ये उचित सामाजिक तथा भौगोलिक वातावरण एवं किसी विशेष प्रकार के प्रशिक्षण द्वारा विकसित किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो बुद्धि है वो केवल वंशानुगत नहीं होती, अनुवांशिक ही नहीं होती, बल्कि यहाँ पे सामाजिक और भौगोलिक वातावरण का भी बुद्धि पर बहुत प्रभाव पड़ता है और बुद्धि ट्रेनिंग के द्वारा भी विकसित की जा सकती है। तो ये सारी चीज़ें हमने जानी। आगे हम देखेंगे गार्डनर ने अपने बहुबुद्धि सिद्धांत में ये स्पष्ट करने का प्रयास किया कि बुद्धि की व्याख्या किसी संदर्भ विशेष के परिप्रेक्ष्य में की जानी चाहिए। उनके अनुसार बुद्धि वास्तव में संदर्भित बुद्धि यानी कि कॉन्टेक्चुअलाइज्ड इंटेलिजेंस होती है। यानी कि यहाँ पे हम देखेंगे गार्डनर का जो मानना था कि व्यक्ति में विभिन्न बुद्धियों के प्रति कुछ प्रवृत्तियाँ होती हैं। तो यहाँ पे देखेंगे बुद्धि किसी विशिष्ट संस्कृति संदर्भ में जैविक प्रवृत्तियों के सीखने के अवसरों के बीच में होने वाली अंतःक्रिया के रूप में होती है। जैविक प्रवृत्तियों, यहाँ पे देखेंगे इंटरेक्शन देखिए लिखा है बायोलॉजिकल, तो एक तरह से जो आसपास का प्रभाव होता है, जो अनुवांशिकता होती है, ये सब का मेल होती है बुद्धि। अब यहाँ पर हम देखेंगे गार्डनर द्वारा बताई गई सात प्रकार की बुद्धियों का वर्णन यहाँ पे प्रस्तुत किया गया है। तो यहाँ पे सबसे यहाँ तो यहाँ पर वैसे तो नौ है, लेकिन सबसे पहले उन्होंने सात प्रकार बताए थे, बाद में उन्होंने नौ बताए थे। तो यहाँ पे हम देखेंगे पहली है भाषाई बुद्धि। देखिए दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ मैं और बता दूं, एनसीईआरटी की जो बुक है उसमें आपको आठ प्रकार मिलेंगे। CTET के एग्जाम में जब आपसे ये प्रश्न पूछा जाए और जब ऑप्शन में आपके नौ है तो नौ आप लगाएंगे, लेकिन अगर नौ नहीं आठ है तो आप आठ लगाएंगे। लेकिन अगर इसी में ये क्वेश्चन पूछे कि सबसे पहले उन्होंने कितनी बुद्धि के प्रकार बताए थे तो वहाँ पे आप सात लगाएंगे। तो ये तीन तरह से क्वेश्चन इसमें जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं वो बनते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें पहला भाषाई बुद्धि, लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस। इस बुद्धि के द्वारा व्यक्ति अपने विचारों को भाषा की वाक्पटुता से व्यक्त करने की योग्यता प्राप्त करता है। यानी कि जो भाषाई बुद्धि होती है उसमें व्यक्ति के अंदर भाषाई कला होती है, एक तरह से वो अपने वाक्यों को, अपने शब्दों को बहुत ही अच्छी तरह से व्यक्त कर लेता है दूसरों के सामने। जिस व्यक्ति में ये बुद्धि अधिक होती है उसकी बोध क्षमता, कॉम्प्रिहेंशन एबिलिटी अर्थात भाषा सीखने की योग्यता अन्य लोगों की अपेक्षा अधिक होती है और इनकी शब्दावली पर भी अधिक अधिकार होता है। यानी कि इनकी जो वोकैब पावर होती है, जो वोकैब कमांड होती है, जो वोकैबुलरी कमांड होती है, उसमें वो दक्ष होते हैं। एक तरह से यहाँ पे उन, उनको भाषा में पकड़ होती है। लोग कहते हैं ना कि उनकी अपनी भाषा पे बहुत पकड़ है, तो यहाँ पर भाषा में पकड़ का मतलब यही होता है कि वो भाषा को बहुत ही अच्छी तरीके से बोलना जानते हैं, वो भाषा को बहुत ही अच्छी तरीके से समझते हैं। तो नेक्स्ट हम देखेंगे आगे, यहाँ पे दूसरा है, यहाँ पे अभी देखिए भाषाई में थोड़ा सा बचा हुआ है, यहाँ पे देखिए होता है, और यह शब्दों में संबंध स्थापित करने में दक्ष होते हैं। अच्छे शिक्षक, अधिवक्ता, लेखक और वक्ता तथा नेताओं में ये भाषाई बुद्धि अधिक होती है। यानी कि ये जो बुद्धि पाई जाती है किसमें किसमें पाई जाती है, ये अच्छे शिक्षक में, अधिवक्ता में, लेखक में, वक्ता में, नेताओं में ये भाषाई बुद्धि पाई जाती है। अब यहाँ पर हम देखेंगे दूसरी है तार्किक या और गणितीय बुद्धि। दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप ये ध्यान रखिएगा कि जहाँ पे भाषा की पकड़ आएगी वो भाषाई बुद्धि होगी, और भाषाई बुद्धि में ये ध्यान रखिएगा कि कौन-कौन आते हैं। तो यहाँ पर भाषाई बुद्धि में अच्छे शिक्षक, अधिवक्ता, लेखक, वक्ता, नेता, ये सभी भाषाई बुद्धि में आते हैं। यानी कि जिसकी, जिसकी भाषाई बुद्धि होगी वो ये सब बनेंगे। अब देखिए तार्किक गणितीय बुद्धि में लॉजिकल मैथमेटिकल इंटेलिजेंस, यह बुद्धि व्यक्ति की तर्क शक्ति, विश्लेषण क्षमता, गणित की समस्याओं के हल करने में पारलक्षित होती है। और इस तरह की बुद्धि वाले व्यक्ति आंकिक श्रेणियों में जिसके, जिसमें न्यूमेरिकल सीरीज को शीघ्रता से हल कर लेते हैं। वे संख्याओं को जोड़ने, जोड़ने, घटाने, गुणा करने, भाग देने आदि में ये तीव्र गति से करते हैं। यानी कि इसके अंतर्गत पता है आपको, इसके अंतर्गत आते हैं बैंकर, अकाउंटेंट, जिनकी मैथमेटिकल पावर जो होती है थोड़ा स्ट्रांग होती है, तो ये तार्किक और गणितीय बुद्धि में आते हैं। अब हम आगे देखेंगे दृष्टिमूलक स्थानिक बुद्धि, जिसमें विजुअल स्पेटियल इंटेलिजेंस जिसको हम कहते हैं, यह बुद्धि व्यक्ति की स्थानिक कल्पना शक्ति, स्थानिक चित्रों में संबंध स्थापित करने तथा प्रत्ययों का निर्माण करने में दक्षता के रूप में जानी जाती है। इस प्रकार के व्यक्ति रा, रास यहाँ पे देखेंगे स्थानों के रास्ते याद रखते हैं। वस्तुओं तथा मशीनों की संरचनाएँ समझने में यांत्रिक कौशल में ये बड़े निपुण होते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैकेनिकल स्किल जहाँ पे आएगी वहाँ पे आप ये समझिएगा कि ये स्थानिक बुद्धि यानी कि दृष्टिमूलक स्थानिक बुद्धि, जहाँ पे वो विजुअल चीज़ों को देख करके वो सीख जाते हैं। अब हम देखेंगे नेक्स्ट है संगीतात्मक बुद्धि, जिसमें म्यूजिकल इंटेलिजेंस होता है। यह बुद्धि संगीत से संबंधित होती है और रिदम तथा आरोह अवरोह, जहाँ पे अप्स डाउन होते हैं रिदम को पकड़ने में, ये सारी जो बुद्धि जिसमें होती है वो संगीतज्ञ होते हैं। देखिए संगीत भी एक कला के साथ साथ एक मैथ है, क्योंकि मैंने खुद देखा अपनी सिस्टर को जब वो संगीत के सारे जो आरोह अवरोह को लिखते हुए कि किस तरह से उसमें, जैसे हमारे संस्कृत और हिंदी में जो मात्राएँ गिनी जाती हैं, लिखी जाती हैं, सेम ऐसे उसमें भी होता है। तो इतनी आसान तो नहीं होती है संगीत। तो संगीत में यहाँ पे देखिए संगीतज्ञ जो बुद्धि होती है वो यहाँ पे वो रिदम को पकड़ने, आरोह अवरोह, इन सबको बहुत ही संवेदनशीलता की क्षमता उनमें होती है। और इस प्रकार की बुद्धि वाला व्यक्ति संगीतात्मक सामर्थ्य यानी कि म्यूजिकल कंपटीशन का धनी होता है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट है आपका पांचवा, शारीरिक गतिबोधक बुद्धि। इसमें देखिए यह बुद्धि व्यक्ति की शारीरिक क्रियाओं द्वारा अभिव्यक्त होती है, जैसे खेलना, कूदना, यौगिक क्रियाएं, नृत्य करना और अन्य प्रकार के शारीरिक करतब दिखाना, जैसे ये सर्कस या के जो कलाकार एवं नट लोग होते हैं वो दिखाते हैं। तो ये एक तरह से शरीर का जो अधिक से अधिक मूवमेंट करते हैं उनके अंदर ये बुद्धि होती है। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे अंतर्वैयक्तिक बुद्धि, जिसमें इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस जिसको हम कहते हैं। यह बुद्धि व्यक्ति को अन्य लोगों के भावों, संवेगों, आवश्यकताओं तथा अभिप्रेरणा को समझने में समर्थ बनाती है और इस प्रकार की बुद्धि वाला व्यक्ति दूसरे लोगों से प्रभावशाली ढंग से अंतःक्रिया करता है और उसके द्वारा दी किए जाने वाले व्यवहार का पूर्वानुमान पूर्वानुमान कर लेता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये आपने देखा कि किस तरह से अलग-अलग जो व्यक्ति हैं, जो उनकी जो बुद्धि है वो उनके अलग-अलग प्रकार भी हैं। यहाँ पे गार्डनर ने अलग-अलग बुद्धि के प्रकार बताए हैं। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि अगर गार्डनर से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो मैंने आपको वो दो तीन क्वेश्चन बताए कि उन्होंने कितनी बुद्धि की खोज की और बाद में कितनी जोड़ी, तो ये सब चीज़ें आप याद रखेंगे। और इसके अलावा आपसे जो क्वेश्चन इसमें पुटअप होगा वो इस तरह से पुटअप होगा कि जो व्यक्ति गाने का गाने के बारे में जानता है या संगीत के बारे में जानता है उसके अंदर कौन सी बुद्धि होगी, जो वक्ता है, जो नेता है, जो अध्यापक है वो उसमें कौन सी बुद्धि होगी, जो क्लर्क है उसमें कौन सी बुद्धि होगी। तो ये एक तरह से यहाँ पे आपको उस व्यक्ति के व्यवसाय को जान करके आपको बुद्धि बतानी रहेगी। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं।
तो यहाँ पे हमने देखा अंतर्वैयक्तिक बुद्धि। अब हम देखेंगे अंतःवैयक्तिक बुद्धि। अंतर्वैयक्तिक बुद्धि और अंतःवैयक्तिक बुद्धि, यहाँ पे देखिए बहुत अधिक डिफरेंस नहीं है। इंटर पर्सनल इंटेलिजेंस और इंट्रा पर्सनल इंटेलिजेंस, ये जो बुद्धि है इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे इंटरपर्सनल बुद्धि का जो होगा उसमें भावों में संवेग, आवश्यकता, प्रेरणा के समझने में सामर्थ्य बनाती है ये बुद्धि। और इस प्रकार का बुद्धि वाला व्यक्ति दूसरों के लोगों की प्रभावशाली ढंग से अंतःक्रिया करता है, यानी कि दूसरों के साथ बहुत ही अच्छे से इंटरेक्ट करता है। और जो अंत अंत व्यक्तिक बुद्धि होती है ये क्या करती है, ये अपने भाव और संवेगों को नियंत्रित और निर्देशित करने की क्षमता के रूप में जानी जाती है। इस प्रकार के बुद्धि वाले व्यक्ति में अपने अनुसार कार्य करते, कार्य करने, आत्मनिर्भर रहने तथा स्वाध्याय करने तथा लक्ष्य को प्राप्त करने की प्रबल प्रकृति होती है। तो यहाँ पे अंतर व्यक्तिक बुद्धि और अंतःवैयक्तिक बुद्धि में ये अंतर समझिएगा कि जो अंतर्वैयक्तिक होता है ना वो दूसरों से प्रभावशाली ढंग से बातचीत करता है, लेकिन ये जो अंतःवैयक्तिक होता है ये अपने में ही बिजी रहता है और अपनी जो उसकी कलाएं होती हैं उसको पहचान के उसको निखारता है, यानी कि अपना जो लक्ष्य है वो प्राप्त करने के लिए वो खुद ही प्रेरित होता है। यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा। अब हम देखेंगे इस प्रकार की बुद्धि के अतिरिक्त गार्डनर ने 1992 में प्रकृतिवादी बुद्धि तथा वर्ष 2000 में अस्तित्ववादी बुद्धि नामक दो अन्य बुद्धि के प्रकार अपने सिद्धांत में सम्मिलित किए। अतः उसने कुल नौ प्रकार की बुद्धि का उल्लेख किया। तो यहाँ आपने देखा तो प्रकृतिवादी बुद्धि में क्या होता है कि प्रकृतिवादी बुद्धि से तात्पर्य व्यक्ति को उस क्षमता से है जो प्रकृति में पाए जाने वाले पैटर्न तथा समरूपक का बारीकी से निरीक्षण करके उसकी ठीक ठीक पहचान करने में कार्य में जो सहायक होते हैं। और इस बुद्धि का उपयोग कृषि यानी कि एग्रीकल्चर, जूलॉजी तथा वनस्पति विज्ञान बॉटनी में के क्षेत्र में संबंधित रहस्यों को उजागर करने में अधिक होता है। जिन व्यक्तियों में इस प्रकार की बुद्धि अधिक होती है वे सफल किसान, जैव वैज्ञानिक और वनस्पति विशेषज्ञ बनते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही आसान है, जो बाद में उन्होंने जोड़ी थी वो थी प्रकृतिवादी और अस्तित्ववादी। प्रकृतिवादी में क्या था कि जो व्यक्ति प्रकृति के बारे में बहुत करीब से जानता है और उसके बारे में खोज करता है और नए नए शोध लेकर के आता है तो वो प्रकृतिवादी बुद्धि का होता है। और अस्तित्ववादी बुद्धि में क्या है, एग्जिस्टेंशियलिस्टिक इंटेलिजेंस, यह व्यक्ति की वह बुद्धि है जो उसे मानव संसार के रहस्यमय विषयों जैसे आत्मा, परमात्मा, जीव मरण, जीवन मरण, मानवीय अनुभूतियों जिसमें सुख दुख आदि को जानने की प्रति जो जिज्ञासा बनती है, इस प्रकार की बुद्धि दार्शनिक विचारों में अधिक पाई जाती है। यानी कि यहाँ पे आद, जो अस्तित्ववादी बुद्धि होगी वो कहीं ना कहीं आध्यात्म से जुड़ी होगी, जिसमें व्यक्ति अपने आत्मा परमात्मा से लेकर के जीवन मरण और इस तरह के सुख दुख से कहीं ना कहीं वो परे अधिक जा करके जहाँ पे इस तरह की जो बुद्धि होती है ना वो दार्शनिकों में होती है और आध्यात्मिक जो बड़े बड़े गुरु होते हैं उनमें होती है। और गार्डनर ने सबसे बाद में नैतिक बुद्धि को भी बुद्धि की सूची में जोड़ा। गार्डनर के अनुसार नैतिक बुद्धि का संबंध उन नियमों, व्यवहार तथा अभिवृत्तियों से है जो जीवन के पवित्र यानी कि सैनिसिटी ऑफ लाइफ के लिए आवश्यक है, विशेषकर मानव जीवन तथा अन्य जीवों को पुनीतता पुनीतता के लिए एवं संपूर्ण संसार के कल्याण के लिए जिसमें हम रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये नैतिक बुद्धि है तो लेकिन इसको गिना नहीं गया है, केवल नौ ही अस्तित्ववादी बुद्धि तक ही इसमें काउंट किया गया है। तो यहाँ पर बस हम इतना ही पढ़ेंगे क्योंकि हमारे जो एग्जाम में पूछता है वो पूछता है कि उन्होंने कितनी बुद्धि बताई है और शुरुआत में उन्होंने कितनी बुद्धि बताई थी और अलग-अलग बुद्धि में जो विशेषताएं होती हैं उसमें जो मनुष्य होते हैं वो किस-किस बुद्धि में आते हैं। भाषाई बुद्धि जिसमें नेता, अध्यापक और इसके अलावा जो भी वक, वक्तागण होते हैं वो सब आते हैं, जिसमें उनके उनके अंदर भाषा को पक, भाषा की पकड़ होती है, वो भाषा को बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं, बोलते हैं और समझते हैं। और इसी तरीके से गणितीय बुद्धि मैंने पढ़ा, आप लोगों ने देखा भी, संगीतज्ञ बुद्धि और अंतर्वैयक्तिक बुद्धि, अंतःवैयक्तिक बुद्धि, प्रकृति बुद्धि, अस्तित्व बुद्धि, ये सारी बुद्धि हमने पढ़ी और आपको सब समझ में भी आया। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।